अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं सफदर खान kayani, आप देख रहे हैं मेरा channel voice of kayani। Channel पे आप न्यू हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से डिलीवर होता रहे। फ्रेंड्स, इससे पहले वीडियो पे हमने बात की थी, हम बात कर रहे थे प्रोडक्ट किसी pharmaceutical इंडस्ट्रीज़ में जो प्रोडक्शन एरिया में मैन्युफैक्चरिंग होती है उस प्रोडक्ट का होल्डिंग टाइम स्टडी क्या होता है। हमने उसके बारे में डिस्कशन की थी। कोई प्रोडक्ट अगर किसी इंटरमीडिएट फेज़ में किसी और जेन्युइन केस की वजह से कोई होल्ड हो जाती है तो उस होल्ड स्टडी कैसे करते हैं, क्या होती है, तो उस प्रोडक्ट होल्डिंग स्टडी का स्टडी का एक टाइम पर्टिकुलर होता है आपके पास, तो वो, वो उसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि वो प्रोडक्ट होती क्या है, प्रोडक्ट होल्डिंग टाइम क्या होता है, जिसको हमने उसकी स्टडी क्या कहती है, हमने उसके बारे में जाना था, और ये इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और ये क्यों करते हैं। तो पिछली वीडियो हमने ये डिस्कस किया था। आज हम थोड़ा सा इसके protocol के बारे में बात करेंगे कि इसका protocol क्या होता है, यानी इसके protocol क्या बताता है आपको और ये इस इसमें बेसिकली क्या क्या चीज़ें मेंशन होनी चाहिए। तो कोई भी प्रोडक्ट जो है डेफिनेटली अगर कोई केस की वजह से, कोई रीजंस की वजह से प्रोडक्शन के किसी भी इंटरमीडिएट फेज़ में या बल्क स्टेज पे रुक जाती है या होल्ड हो जाती है डिस्पेंसिंग के बाद या डिस्पेंसिंग पे, तो आपके पास एक पर्टिकुलर protocol होता है जो बताता है कि इस प्रोडक्ट को कितनी देर तक होल्ड कर सकते हैं, कितने टाइम के लिए होल्ड कर सकते हैं, वो एक स्टडी के बाद आप डिफाइन करते हैं। तो इस इस सारे सिस्टम के लिए, सारे protocol के लिए, सारे एक्टिविटीज़ के लिए आपके पास सबसे पहले क्वालिटी एश्योरेंस के एंड से एक protocol होना चाहिए जो डिफाइंड protocol होता है, और वो protocol आपको बताता है कि किसी भी आप प्रोडक्ट की होल्ड टाइम स्टडी कैसे करेंगे। इसके लिए एक टेस्ट सैंपल आप बनाते हैं, उसके उसकी उसकी बेसिस पे आप कर रहे होते हैं जो प्रोडक्ट की कंडीशन देखते हुए जो प्रोडक्शन होती है। तो protocol आपका डिफाइन होना चाहिए जिसमें सारी चीज़ें मेंशन होना चाहिए, यानी कि आप उस प्रोडक्ट की स्टडी के लिए क्या टेस्टिंग मेथड यूज़ करेंगे, कौन सी टेक्निक अप्लाई करेंगे और तरीक़ाकार आपका क्या होगा, आपके पास सैम्पलिंग प्लान उसके साथ अटैच होना चाहिए और कौन टीम के लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे, कौन कौन स्टाफ इसमें पर्सन जो है स्टाफ है वो इस, इस सुपरविजन में होगा। ये सारी चीज़ें आपके पास एक protocol में डिफाइन होती है। Protocol में इवन ईच एंड एवरीथिंग आप डिफाइन करते हैं और बता रहे होते हैं कि इस एज पर दिस protocol हम इसकी स्टडी करते हैं। मिसाल को तो जो कोई भी कंटेनर है, इस सबसे पहले सारे स्टेप्स है, बहुत सारे स्टेप्स में आप देखते हैं, आप ग्रेनुलर स्टेट स्टेट पे भी करते हैं और बल्क स्टेट पे भी करते हैं, इंटरमीडिएट फेज पे भी करते हैं, डिफरेंट जगहों पे आप इसकी स्टडी देखते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट किसी भी स्टेज पे होल्ड हो सकती है। किसी स्टेज पे आपको किसी भी हर स्टेजेस की जो है ना आपकी जो स्टेज, तमाम स्टेज की आपकी स्टडी जो है ना आपके पास होनी चाहिए होल्डिंग स्टेज की, क्योंकि प्रोडक्ट अगर ग्रेनुलर स्टेज पे होल्ड हो गई, हम टेबलेट की बात करते हैं, या उससे आगे और स्टेज पे होल्ड हो गई, कोर स्टेज पे होल्ड हो जाती है, तो इन तमाम स्टेज की स्टडी का आपके पास एक protocol होना चाहिए। Protocol तमाम चीज़ों पे मेंशन होने चाहिए। Protocol आपको बताता है कि आपने किसी भी प्रोडक्ट की होल्ड टाइम स्टडी कैसे करनी है।
आपके पास सेम वही सिनेरियो, वही पैरामीटर, वही कंडीशन आप प्रोवाइड करेंगे उस टेस्ट सैंपल के दौरान जो आपकी रनिंग प्रोडक्ट होती है। मिसाल के तौर पर जो रनिंग प्रोडक्ट प्रोडक्ट को आप जो टेम्परेचर प्रोवाइड कर रहे थे, नॉर्मली 25 डिग्री है, या जो उसको ह्यूमिडिटी आपने प्रोवाइड की हुई थी, उसी सिनेरियो पे, उसी कंडीशन पे आपका टेस्ट सैंपल होना चाहिए। जिस कंटेनर में आपने रखा, जो एसएस का कंटेनर आपका यूज हो रहा था, वैसे ही कंटेनर आप अपनी टेस्ट सैंपल को प्रोवाइड करेंगे होल्ड टाइम स्टडी के लिए। और हेड स्पेस जो आपका कमर्शियल सैंपल में, कमर्शियल कंटेनर में होता है, वही आपके टेस्ट सैंपल में भी हेड स्पेस वैसे ही होना चाहिए। हेड स्पेस बेसिकली जो आपके बल्क और हेड स्पेस अंदर डिफरेंस होता है, यहाँ एयर स्टेज आती है किसी भी सिरप के अंदर, किसी भी प्रोडक्ट के अंदर, उसको हेड स्पेस कहते हैं। तो वो डिफरेंस भी सेम होना चाहिए या तो उससे ज़्यादा हो, यानी वर्स कंडीशन आप दे सकते हैं लेकिन वैसी कंडीशन न दें। यानी आप एक एक एक्टिविटी कमर्शियल की अगर नॉर्मल वे में करते हैं तो आपका जो टेस्ट सैंपल है उसको थोड़ा उससे टेन टाइम्स हार्ड रखेंगे आप, इन थोड़ी उससे वर्स कंडीशन देंगे ताकि वर्स कंडीशन के जो रिजल्ट आप देख लेंगे तो डेफिनेटली नॉर्मल कंडीशन भी उससे ज़्यादा बेहतर होंगे। थोड़ी वर्स कंडीशन रख लें ज़्यादा बेहतर है, लेकिन उससे कम कंडीशन आप नहीं रख सकते। ये ये गाइडलाइन में दिया हुआ है, protocol में दिया दिया होना चाहिए। फिर इसके अलावा इसके अंदर आप टेस्टिंग मेथड डिफाइन करेंगे, आपके पास सैम्पलिंग प्लान जो होगा, जो आपका सैंपल का प्लान है वो भी डिफाइन होना चाहिए, और सैंपल प्लान में डिफाइन हो कि किस शेड्यूल से आप सैंपल लेंगे, किस इंटरवल से सैंपल लेंगे आप, और सैंपल क्वांटिटी कितनी लेंगे, ये सारी चीज़ उसके अंदर आप मेंशन करेंगे, और क्या तरीक़ेकार होगा टेस्टिंग का, किस टेक्निक को यूज़ करेंगे, वो सारी चीज़ उस protocol के अंदर मेंशन होनी चाहिए। और फिर उसके बाद उसके अंदर ये क्वालिटी कंट्रोल की टेस्टिंग के पैरामीटर्स आ गए। फिर माइक्रोबायोलॉजिकली एस्पेक्ट से भी आप उसके अंदर मेंशन करेंगे। माइक्रोबायोलॉजी का बड़ा, बहुत बड़ा रोल है किसी भी सिरप के केस में अगर होल्ड करते हैं, फंगल या दूसरे माइक्रोबियल काउंट्स या टेस्टिंग के बड़ा बड़ा इंटरफेरेंस होती है, बड़ी इंपॉर्टेंस होती है माइक्रो। ये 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 रिकमेंडेड है कि किसी भी प्रोडक्ट की आप माइक्रोबियल टेस्टिंग लाजमी करते हैं। तो उसके टेस्ट के पैरामीटर, उसका इंटरवल सैंपल और कितने सैंपल, सैंपल क्वांटिटी सब कैलकुलेटेड वे में आपके पास आपके protocol में डिफाइन होनी चाहिए। ये आपका protocol होता है किसी भी प्रोडक्ट होल्डिंग की स्टडी के लिए। कोई भी प्रोडक्ट होल्ड करते हैं उसकी स्टडी के लिए आपके पास ये protocol होना लाजमी है, जिसमें सारी चीज़ें आपको डिफाइन करेंगे कि किस किस स्टेज से सैंपल, क्या क्या टेक्निक, सारी चीज़ें whatever each and everything उस protocol के अंदर आपके पास डिफाइन होनी चाहिए। आप जो आप सैम्पलिंग करेंगे, लेट सपोज क्या लेबल लगाएंगे, उस पर लेबल पे क्या क्या चीज़ें मेंशन करेंगे, कौन सैंपल कलेक्ट कर रहा है और सैंपल की क्वांटिटी क्या होगी, किस टाइम के लिए कलेक्ट किया गया, कितने घंटे पे सैंपल लिया जाएगा या किस कितने दिन बाद सैंपल लिया जाएगा, ये सारी चीज़ें आपके पास मेंशन होना चाहिए protocol के अंदर। इवन के protocol और सैम्पलिंग का लेवल भी डिफाइन होना चाहिए, वो भी उस protocol के अंदर मेंशन होना चाहिए।
माइक्रोबायोलॉजी की बायोलॉजिकल टेस्टिंग भी है सारी, वो भी इसके अंदर आती है। फिर इसके बाद एक और चीज़ होती है जब ये सारी चीज़ें आप करते हैं सेम कंडीशन पे, सेम कंडीशन प्रोडक्ट प्रोवाइड करने के बाद, और फिर आप टेस्ट करते हैं, देखते हैं प्रोडक्ट की कंडीशन ओके आती है, तो फिर उसकी बेस पे आप किसी होल्ड टाइम जो डिफाइन करते हैं। फ़र्ज़ करो किसी का आपने तीन दिन का टाइम निकाला, सेवेंटी टू आवर्स का निकाला, किसी का टेन टेन आवर्स का निकाला, या किसी का दस दिन का टाइम निकला, यानी और ये सारे फेजेस का आपके पास होना चाहिए, सिर्फ एक फेज़ का नहीं। आपके पास ग्रेनुलर स्टेज का भी होल्डिंग टाइम आना चाहिए, आपके पास कोर स्टेज का भी होल्डिंग टाइम आना चाहिए, आपके पास कोटेड स्टेज का भी होल्डिंग टाइम आना चाहिए। क्यों? ये सारे टाइम पीरियड आपके पास होंगे तो आप डिफाइन कर सकें। अगर किसी जेन्युइन केस में या कमर्शियल केस में आपके पास कोई इशू आता है तो आप बता सकेंगे कि आपके पास डिफाइन होगा कि तमाम एरियाज की, तमाम फेजेस की, तमाम इंटरमीडिएट फेजेस की भी आपके पास स्टडी मौजूद है, तो आपको पता होगा कि हम इस प्रोडक्ट पर अगर इशू आया है, इस स्टेज पे इशू आया है, इस स्टेज पे इसको होल्ड किया गया है, तो कितने टाइम के लिए होल्ड करेंगे, आपके पास डिफाइन होगा सारी चीज़ें। ये आपके protocol आपको बताता है और स्टडी का वे ऑफ आपको बताता है, यानी protocol आपको तमाम चीज़ें बताएगा कि किस किस पैरामीटर में, किस कंडीशन में और प्रोवाइडेड कंडीशन में और किस किस एंगल से आप टेस्टिंग करेंगे, सारी चीज़ें आपके protocol में डिफाइन होनी चाहिए। यानी मीन सिंपल ये है, जब भी किसी प्रोडक्ट की आप होल टाइम स्टडी करेंगे उससे पहले आपके पास प्रॉपर protocol होना बहुत ज़रूरी है। फिर दूसरी बात, तीसरी बात यह है कि जब आपने डिफाइन कर दिया टाइम, आप प्रोडक्ट के टाइम निकाल लिया आपने, तमाम प्रोडक्ट के डिफाइन स्टडी हो गई, आपको एक महीने लग गया, डेढ़ महीने लग गया, आपने सारी स्टडी कर ली, फिर क्या करेंगे आप उनके एक उन जो आप ट्रायल बेसिस के थे, जो आपके सैंपल्स टेस्ट थे, उनकी आप स्टेबिलिटी भी करेंगे। यानी जो आपकी कमर्शियल की स्टडी होती है स्टेबिलिटी लॉन्ग टाइम की, इन पे भी आप लॉन्ग टाइम स्टडी अप्लाई करेंगे और उसको उनको जो शेल्फ लाइफ तक स्टडी है, रियल टाइम इसको स्टेबिलिटी कहते हैं, वो भी आप करके देखेंगे और देखेंगे क्या ये आया जो ये जो होल्डिंग सैंपल होते हैं, ये जो होल्ड किए हुए सैंपल है किसी भी स्टेज पे, किसी भी स्टेज पे, तो इनकी स्टेबिलिटी डेटा क्या कहता है। तो जब आपके पास स्टेबिलिटी डेटा भी आ जाएगा तो फिर उसके बाद उससे अगर इंडिकेटर हो जाता है कि प्रोडक्ट उस स्टेज पे भी ओके है, क्लिनिकल वैलिडेशन सारे स्टेजेस पे आपने देख लिए, तो फिर आप उस तमाम स्टेज को भी अपने डॉक्यूमेंट का पार्ट बनाते हैं और उसके बाद फिर जो प्रोडक्ट होती है उस प्रोडक्ट के अंदर जो उसका protocol होता है, मैन्युफैक्चरिंग protocol होता है, उसमें आप डिफाइन कर देते हैं हर प्रोडक्ट के फेजेस का स्टेजेस के लिहाज से होल्डिंग टाइम। तो ये होता है protocol की बेस पे आप किसी भी प्रोडक्ट का होल्डिंग टाइम निकालते हैं और इस स्टडी की बेस पे निकालते हैं। फिर उसकी स्टडी के फिर क्राइटेरिया अलग हैं। जब फिर एक शेड्यूल बनता है क्वालिटी एश्योरेंस की तरफ से कि हम अब इसके सैंपल बनाएंगे, इसके उठाएंगे, इस स्टेज से उठाएंगे, वो वो फिर ऑपरेशन protocol के अंदर सारा आ जाता है। तो इन दी एंड आपको जो है ना अपने protocol का जो होल्डिंग टाइम आप किसी प्रोडक्ट का निकाल लेते हैं, फिर उसको आप अपने डॉक्यूमेंट का पार्ट बना देते हैं, यानी आपका जो मैन्युफैक्चरिंग protocol होता है उसका पार्ट बना देते हैं और वहाँ पे आप मेंशन कर देते हैं इस प्रोडक्ट का इस स्टेज पे, इस स्टेज पे अगर कोई इशू आता है तो होल्डिंग टाइम ये डिफाइन है on the basis of study. तो ये ये आपका protocol होता है जो सारी चीज़ें आपको बताता है कि हम आप किसी प्रोडक्ट का holding time study, holding study time कैसे निकालते हैं।
होल्डिंग टाइम जो भी है आप किस तरीके से मेंशन करते हो, निकालते हैं। तो इसको हम यहाँ पे एंड करते हैं इंशाल्लाह, और फिर किसी और एक्टिविटी और प्रोसेस के साथ आएंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त, thankyou, अल्लाह हाफिज़।